So hi everyone, this is Saurabh Thakur और आज हमारा Feminism पे ये सिक्स्थ लेक्चर है, राइट? पांच लेक्चर्स मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। There are five lectures on Feminism. First lecture is very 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 important. अगर आपने नहीं देखा है तो सारे लेक्चर्स देख कर यहाँ तक आइएगा, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी। तो आज मैं दो राइटर्स को कवर करने वाला हूँ। देखो, ये पक्का नहीं है कि मैं फर्स्ट लेक्चर में जितने राइटर्स के नाम देता हूँ उन सभी पे मैं, मैं वीडियोस बनाऊँ, क्योंकि कुछ राइटर्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं, जिनकी टर्म्स इंपॉर्टेंट होती है, उन्हीं को मैं कवर करता हूँ, ठीक है। और मैं कोशिश करता हूँ कि देखो लेक्चर बार बार तो बनेंगे नहीं। आज मैंने ये लेक्चर बना दिया तो शायद ये पाँच साल बाद कोई देख रहा होगा या दस साल बाद देख रहा होगा या फिर मेरे मरने के बाद भी कोई देख रहा होगा। तो मैं चाहता हूँ कि लेक्चर एक बार बने और अच्छा बने, जिसमें मैं अच्छे से अच्छे आपको समझा पाऊँ। भले ही थोड़ा सा लंबा हो जाए तो कोई बात नहीं, फायदा होना चाहिए देखने वाले का। चलो, तो आज हमने सबसे पहले बात करूंगा मैं Toril Moi की। Toril Moi, Toril Moi पैदा हुई थी 1953 में और नॉर्वे में पैदा हुई थी। She was a Norwegian writer. Norway एक कंट्री है यूरोप में, राइट। तो Toril Moi, she is very beautiful. इसकी फोटो देखना, 2006 की मैंने फोटो देखी। She is very beautiful, beautiful and intellectual, both the things are there. तो Toril Moi की आज सिंपल सी बात करूंगा, थोड़े से इसके वर्क्स बताऊंगा, थोड़े से इसके आइडियाज बताऊंगा क्या है। ऐसी कोई पर्टिकुलर टर्म इसकी है नहीं, लेकिन फिर भी Toril Moi का सबसे पहले मैंने आपको बता दिया नॉर्वे की है, 1953 में पैदा हुई, she is still alive. Toril Moi की सीधी बात करते हैं हम, इसका एक फेमिनिस्ट Literary Criticism, कुछ ऐसा इसका वो है ऐसे, feminist literary criticism, feminist literary criticism के नाम से एसे है इसका। उस एसे में ये दो तीन चीजों की बात करेगी। देखो, Elaine Showalter के लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि Feminism, fem, feminist, female and feminine, इन तीन चीजों के बारे में उसने बात की थी। लेकिन उसने बात की थी एज अ फेज कि कैसे फेज चली, किस फेज में क्या हुआ, विमेन ने क्या क्या किया, ठीक है, क्या उनकी डिस्पोजिशन रही। लेकिन ये क्या करती है कि Feminism को, Feminism को ये अलग करती है दो चीजों से। वो दो चीजें हैं फीमेल एंड फेमिनिन। तो ये अपने हिसाब से इनमें अंतर बताएगी, इनमें फर्क बताएगी कि क्या है। इसके अकॉर्डिंग, टोरिल, Toril Moi के अकॉर्डिंग फीमेल जो है, फीमेल है सिंपल सा आपका फिजिकल अपीयरेंस जो आपका है, फिजिकल अपीयरेंस और बायोलॉजी। ये कहती है कि female is just a matter of biology, just a matter of biology, ठीक है। आप पैदा हुए, आप या तो मेल पैदा होंगे या फीमेल पैदा होंगे, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो इसीलिए अगर आप फीमेल हो तो वो जस्ट एक बायोलॉजी का मैटर है, आपका जो फिजिकल चीज है उससे रिलेटेड है, उससे ज्यादा वो कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब जो फेमिनिन है, फेमिनिन ये क्या कहती है कि ये है आपका कल्चरली कंस्ट्रक्टेड, कल्चरली कंस्ट्रक्टेड, ठीक है, कि फेमिनिन क्या है? Feminine are those qualities which are attributed by the society, which are imposed on you by the society. जैसे कि सोसाइटी कहती है कि आप फीमेल हो, आपको ये काम नहीं करना है, आपको गुस्सा नहीं करना है, आपको गालियां नहीं देनी है, आपको छोटे कपड़े नहीं पहनने, या फिर कोई भी ऐसी चीज़ है, आपको रात को अकेला बाहर नहीं निकलना है क्योंकि आप कमजोर हो, आपके साथ कोई भी कुछ गलत कर सकता है। तो ये सारी जो प्रिकॉशंस है या फिर ये जो जितनी भी रिकमेंडेशंस है, ये सारी जो है आपको सोसाइटी देती है और जो कि आपको फेमिनिन बनाती है और बार-बार ये एहसास दिलाती है that you are feminine, you are weak, you are feeble, ठीक है, you are vulnerable, ठीक है। तो ये फेमिनिन जो चीज है ये विमेन होती नहीं है, लेकिन उन्हें बनाया जाता है सोसाइटी के द्वारा, कल्चर के द्वारा, ठीक है, पेट्रार्की के द्वारा, बेसिकली पेट्रार्की के द्वारा। अब ये Toril Moi एक बात कहती है कि जो Feminism है विच इज प्रो वुमेन, मतलब कि वो वुमन के डिफेंस में बात करता है, but it is not anti man, पर ये मैन के अगेंस्ट नहीं है, ठीक है। ये तो Feminism की बेसिक सी चीज है, मैंने आपको समझाया है पहले भी। तो वो कहती है प्रो वुमेन है लेकिन एंटी मैन नहीं है, but it is anti patriarchy, ठीक है, कि मैन के अगेंस्ट नहीं है, पेट्रार्की के अगेंस्ट है, ठीक है, क्योंकि सारे मैन पेट्रार्क्स भी नहीं होते हैं। मान लो मैं, मैं मैन हूं, मैं अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता हूं, तो मैं कोशिश करूंगा कि उसको कैसे खुश रखूं, उसके लिए गिफ्ट्स, तरह तरह के गिफ्ट्स लेकर आऊंगा, उसको घुमाने ले जाऊंगा, पिकनिक पे लेकर जाऊंगा, उसके लिए बहुत कुछ करूंगा, है ना। मैं उस पर रूल नहीं करूंगा, उसको अब्यूज नहीं करूंगा, ठीक है, उस पर कोई बंदिशें नहीं लगाऊंगा। तो मेरे जैसे भी तो मर्द है इस दुनिया में, ठीक है। तो बात यह है कि सारे मैन एक जैसे नहीं होते हैं, वैसे ही सारी विमेन भी एक जैसी नहीं होती, इसलिए पेट्रार्की बुरी है, मैन बुरे नहीं है। तो ये बात है, Toril Moi भी इसी बात पे फोकस करती है। और आपने ये ध्यान रखना है कि फीमेल और फेमिनिन का इसके बोलने का क्या मतलब है और Elaine Showalter का क्या मतलब है, वो तो फेज वाइज उसने बताया था, ठीक है। तो Toril Moi क्या है कि ये एक चीज की और बात करेगी, ये बात करेगी फेमिनिन या फिर आप कह सकते हैं मार्जिनैलिटी, फीमेल एज मार्जिन्स और जो भी है। तो मार्जिनैलिटी क्या चीज है? मार्जिनैलिटी देखो ये है आपका धरती है मान लो, है ना, यहां आप हो, लेकिन यहां कौन है? मेन, ठीक है, एम लिख दिया मेन। और विमेन को कहां रखा है? यहां बाउंड्री पे, मार्जिनलाइज कर दिया है विमेन को। तो ये कहती है कि हर जगह आप विमेन को बिल्कुल मार्जिनलाइज, मार्जिनलाइज कर देते हो। एक सिंपल सी बात है, ये यहाँ पर रैली हो रही है, बहुत सारे लोग बैठे हैं, ये ग्राउंड है, थोड़ी देर के लिए सोच लो, ठीक है। तो यहाँ आपके बैठे हैं मोदी जी जो कि पीएम है, मोदी जी ना भी हो तो कोई और पीएम होगा वो है। अब यहाँ करीब कौन बैठेगा? जो बहुत खास खास लोग होंगे वो यहाँ बैठेंगे, जो कम कम खाम कम कम खास हो गए, कम कम खास होंगे वो यहाँ। तो इधर लास्ट में वो लोग बैठेंगे जिनका कोई वजूद ही नहीं है, हमारे जैसे लोग जिनको ना कोई जानता है ना कोई पहचानता है, तो वो लोग कहाँ बैठेंगे? यहाँ बिल्कुल लास्ट में। तो इसका बोलने का मतलब है कि फीमेल्स को, विमेन को बिल्कुल मार्जिनलाइज कर दिया है और उनकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, उन्हें मतलब कि इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है, बीच में पेट्रार्की है, मेल है और विमेन को मार्जिनलाइज कर दिया, ठीक है। ये बात कहती है Toril Moi, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा Toril Moi के कुछ वर्क्स, ठीक है। एक तो इसका बहुत फेमस वर्क है जिससे ये पूरी दुनिया में फेमस हुई, जिसके लिए जानी जाती है, Sexual Politics. अब आप बोलेंगे सेक्सुअल पॉलिटिक्स तो केट मिलेट का है। जी हाँ, केट मिलेट का ही है, लेकिन इसका है सेक्सुअल टेक्सुअल पॉलिटिक्स। देखो इसमें फर्क बताने के लिए मैंने आपको इस तरीके से बताया। पॉलिटिक्स 1985 में ये वर्क आया है। क्या है? सेक्सुअल टेक्सुअल पॉलिटिक्स, याद रखना है। Sexual politics Kate Millett, second sex Simone de Beauvoir, sexual textual politics Toril Moi 1985, ठीक है। एक इसका है what is woman, what is woman question mark and other essays 1999, ठीक है, ठीक है। ये दो वर्क्स तो आपने याद रखने ही रखने। साथ में इसके वर्क्स और भी, इसने सिमोन द बोवा पे भी एक वर्क लिखा है, यूलिया क्रिस्तेवा पे भी एक वर्क लिखा है, हेनरिक इब्सन पे भी एक वर्क लिखा है, ठीक है। उनके टाइटल मैं आपको बता देता हूं, चलो जी देख कर ही बताता हूं। फ्रेंच फेमिनिस्ट थॉट, ये वर्क्स आपने याद रख लेने, चार पांच वर्क्स बताऊंगा, इससे ज्यादा नहीं। फ्रेंच फेमिनिस्ट थॉट, क्योंकि ये फ्रेंच Feminism की बात भी कर रही है, इसीलिए ये सिमोन द बोवा की बात भी करेगी, ठीक है। तो क्रिस्टेवा रीडर, ये याद रखना है कि यूलिया क्रिस्तेवा पे वैसे मैंने वीडियो बनाई नहीं है, पर अगर मुझे टाइम लगा तो इस पे भी एक वीडियो मैं बनाऊंगा, ठीक है। द क्रिस्तेवा रीडर 1986, ठीक है। एक सिमोन द बोवा पे इसने वर्क लिखा है, उसका टाइटल है सिमोन द बोवा, ये उसका टाइटल है ना, ये याद रखना है। Simone de Beauvoir and Julia Kristeva पे जो वर्क लिखे हैं किसने लिखे? टोरिल मोय ने लिखे हैं, ठीक है। सिमोन द बोवा, उसका सब टाइटल है the making of an intellectual woman, the making of an intellectual woman, ठीक है, 1994, लिख लो इसको साथ में, ठीक है। What is a woman हो गया। Henrik Ibsen and the birth of modernism, Henrik Ibsen and the birth of modernism, ठीक है, ये वर्क भी है 2006 में है, ठीक है। और एक और वर्क इसका मैं लिख लेता हूं, sex gender and the body, sex comma gender comma and the body, ठीक है। इसका टाइटल खतरनाक सा लग रहा है ना, तो ये खतरनाक जो टाइटल होते हैं ना कहीं भी पूछे जा सकते हैं नेट में, ध्यान रखना, ठीक है। तो इतने वर्क्स आप याद रख लो जो मैंने आपको सिमोन द बोवा, हेनरिक इब्सन वाला बताया, और ये sexual textual politics, what is woman, French feminist thought, Toril Moi, the Kristeva reader and Simone de Beauvoir, ठीक है। इन दोनों दो वर्क्स लिखे हैं टोरिल मोय ने, ठीक है। Sex gender and the body 2005, ये भी आपने याद रखना है, इसने लिखा, ठीक है। तो ये हो गए वर्क्स, और ये हो गई हमारी बुआ जी, बुआ रही टोरिल मोई, टोरिल मोई हो गई खत्म, ठीक है। तो अब मैं बात करूंगा Helen Cixous की। अब Helen Cixous हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि उसकी एक टर्म है Ecriture Feminine, ठीक है। तो Ecriture Feminine, Feminine में भी आपको डिटेल में समझाऊंगा क्या होता है, ठीक है, ये समझना आपके लिए बहुत जरूरी है। चलो ये मार्कर पता नहीं मैंने कैसा लिया, जल्दी जल्दी मिटता ही नहीं है, बहुत स्ट्रांग है। कई लोग होते हैं ना हमारे जीवन में, उनकी यादें मिटाना बड़ा मुश्किल होता है, वैसा ही है ये मार्कर भी। खैर फिर भी जितना जोर लगाओगे मिटे जाता है, यादें भी मिटी जाती है एक ना एक दिन। Helen Cixous, C I X O U S, 1937 में पैदा हुई थी। इसकी मरने की डेट है नहीं, शायद ये जिंदा है, ठीक है, इसलिए इसकी डेट नहीं मिली मुझे मरने की, विकिपीडिया पे भी नहीं थी, है ना। Helen Cixous, अब Helen Cixous जो है वो एक फिलोसफर भी थी, राइटर भी थी, प्ले राइट भी थी, ठीक है, और वो हिस्टोरियन भी थी और थियरिस्ट तो थी ही, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं इसमें थी। और Helen Cixous कहाँ से थी? फ्रांस से, ठीक है, अल्जीरिया में पैदा हुई थी और French Feminism में काफी बड़ा नाम है Helen Cixous का, ठीक है। अब Helen Cixous के साथ दो तीन लोग और हैं जिनका नाम याद रख लो, ल्यूस इरिगरे, इरिगरे पता नहीं इसकी प्रोनाउंसिएशन यही होगी, I R I G A R A Y, Luce Irigaray and Julia Kristeva, Julia Kristeva. अब देखो यूलिया क्रिस्तेवा इंपॉर्टेंट है, इंटरटेक्चुअलिटी शायद इसकी टर्म है, इसमें मैं बना दूंगा वीडियो। और ल्यूस इरिगरी, ये जो तीन औरतें हैं, एक दो तीन, इनका French Feminism में भी आप कह सकते हो और post structuralist, post structuralist, post structuralist feminist theory, ठीक है। There are three mothers of post structuralist feminist theory, ठीक है, जिसमें से Helen Cixous का भी एक नाम है और ये दो जो और औरतें हैं ये तीनों मदर मानी जाती है पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट Feminism की, ठीक है। इतनी सी बात याद रखना है। पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म में भी आती है जूलिया क्रिस्तेवा, मैंने उसमें भी बताया है, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म वाली वीडियो में भी बताया कि जूलिया क्रिस्तेवा का नाम वहां भी आता है, इनका भी नाम आता है, लेकिन ये Feminism में आता है तो इसलिए मैं इनको Feminism में कवर कर रहा हूँ। थी ये पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट, इनके जो आइडियाज थे वो पोस्ट स्ट्रक्चरल से मिलते थे, और इस पर भी मेरी वीडियो देख लेना पोस्ट स्ट्रक्चरल, अगर आपको नहीं पता है क्या होता है पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म, ठीक है, अच्छे से समझाया है। और क्या होता था, और डीकंस्ट्रक्शनिस्ट आइडियाज थे इसके Helen Cixous के, ठीक है। अभी आपको इसके कुछ वर्क्स भी बताऊंगा और टर्म भी एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो आपने ये याद रखना है कि ये French Feminism में आएगी और पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट feminist theory में भी आएगी, ठीक है। और जो तीन नाम है वो कहीं भी पूछे जा सकते हैं आपको, ठीक है, तो ये याद रख लेना है। अब देखो ये इन्फ्लुएंस हुई थी यैक्स डेरिडा से, यैक्स डेरिडा, यैक्स डेरिडा पे मैं वीडियो बना चुका हूं डीकंस्ट्रक्शन, ठीक है, कवर कर चुका हूं अच्छे से, देख लेना उसको भी। सिंपली आप मेरे चैनल में प्लेलिस्ट में जाया करो, प्लेलिस्ट में सब कुछ है वहां पर, डीकंस्ट्रक्शन, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म, कल्चरल स्टडीज पे भी मेरी एक सीरीज है पूरी, आठ लेक्चर उस, उसमें है, तो वहां पे आप सारा देखिए। मेरे बारे में और ज्यादा जानना अबाउट सेक्शन में जाए चैनल के, और इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए Dana Multitasker, ठीक है, बहुत मजा आएगा। अब जो यैक्स डेरिडा और हमारे भाई साहब सिगमंड फ्रॉइड, सिगमंड फ्रॉइड, ये दो लोग थे जिससे ये इन्फ्लुएंस हुई थी, ठीक है, इनके आइडियाज से। तो इसीलिए इसका जो काम था, इसके जो आइडियाज थे वो डीकंस्ट्रक्शनिस्ट आइडियाज थे, ठीक है, क्योंकि जैक्स डेरिडा से ये इन्फ्लुएंस हुई थी, ठीक है। इसीलिए इसने एक वर्क भी लिखा जैक्स डेरिडा के, के लिए, उसका टाइटल था, लंबा टाइटल है, बोल रहा हूं लिख लेना, the portrait of Jacques Derrida as a young Jewish saint, ठीक है, the portrait, the portrait of Jacques Derrida as a young Jewish, G E W, J E W I S H, Jewish saint, संत, ठीक है, S A I N T, ये याद रख लेना, ठीक है। फिर इसने एक जैक्स डेरिडा के, डेरिडा के साथ एक और वर्क लिखा जिसका नाम था वेल्स, ठीक है, ये 1998 में आया है शायद, हाँ 1998 में आया ये, ठीक है। वेल्स, वेल्स का मतलब है कि चादर, मुखौटा जो हम ढकती है ना औरतें अपना चेहरा जिससे, जिस चादर से, उसे कहते हैं वेल। तो वेल्स इसने ये जैक्स डेरिडा के साथ मिलकर लिखा है, ठीक है। इतनी सी बात याद रह जाएगी। अब हम चलते हैं इसके वर्क पे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिससे कि इसका नाम जाना जाता है। जैसे कि सेक्सुअल टेक्सुअल पॉलिटिक्स है Toril Moi का, वैसे ही Helen Cixous का वर्क है, उस वर्क का नाम है the laugh of Medusa. वैसे ये आर्टिकल था, ठीक है, 1975, वैसे ये आर्टिकल था जिसके लिए फेमस है। उसके बाद बुक के फॉर्म में भी इसको लाया गया शायद 2010 में या फिर काफी बाद, लेकिन आपको ये डेट याद रखनी है इसकी, ठीक है, यही पूछी जाएगी आपको, the laugh of Medusa 1975। अब इसमें ये जो बात करती है, इसमें बात करती है Ecriture Feminine की, Ecriture Feminine, E C R I T U R E, feminine, ठीक है। Ecriture Feminine एक फेमस टर्म है जिसको कॉइन किया है Helen Cixous ने ही। अब Ecriture Feminine क्या है, ये है बेस्ड आपका बॉडी पे, ठीक है। अब ये क्या कहती है कि भाई या तो आप अपनी बॉडी में ही कैद रह लीजिए, विमेन को कह रही है कि या तो आप अपनी बॉडी में ही कैद रह लीजिए, कैसे कि जो लैंग्वेज आपके लिए सोसाइटी ने बनाई है, ठीक है, उसमें उसको फॉलो करके आप अपनी बॉडी में ही कैद रह लो, या फिर अपनी बॉडी को यूज करो कम्युनिकेट करने के लिए अपने आइडियाज, ठीक है। वैसे जो Ecriture Feminine का मतलब है वो है वुमन एज राइटर, ठीक है। अब ऐसी ऐसी टर्म मैंने आपको एक पहले भी पढ़ाई है, Elaine Showalter की टर्म बताइए गाइनोक्रिटिसिज्म, उसका मतलब भी है वुमन एज राइटर। तो आप ये समझ लो कि Ecriture Feminine और गाइनोक्रिटिसिज्म एक मिलती जुलती चीज है, लेकिन फर्क इसमें सिर्फ इतना है कि ये बॉडी पे ज्यादा फोकस करती है, ठीक है। ये कहती है कि अगर आपको लिखना है, if you really want to write, तो आप खुद की बॉडी को एक्सेप्ट कीजिए, खुद की बॉडी मतलब अपनी आइडेंटिटी एज अ वुमन आप लिखिए, आपका जो मन करता है आप लिखिए। आपको पेट्रार्कल जो सिस्टम्स है, जो वैल्यूज है, उससे बाहर निकलना है, उसके अगेंस्ट कुछ करना है और अपनी, अपने आप को साबित करना है कि yes we are women and we are different, we write differently, ठीक है, और हम कहीं बंधे नहीं हुए हैं।
ये तभी कहती है कि आप, ये तो जितना भी लैंग्वेज है, जो कुछ भी बनाया है, ये सब मर्दों का बनाया है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो कि आप उनके उनके करकमलों पे आपको चलना है तो आप तो अपनी बॉडी में ही कैद हो जाओगे। इससे आजाद हो जाओ, बाहर निकलो, अपनी बॉडी को दिखाओ सबको, मतलब उस तरीके से नहीं, मतलब कि एक अपनी आइडेंटिटी को दिखाओ एक हिसाब से कि आपकी जो बायोलॉजिकल आइडेंटिटी है या फिर कैसी भी आइडेंटिटी है, उस तरीके से आप खुद को बाहर लेकर आओ और अपनी बॉडी के थ्रू आप कम्युनिकेट करो, ठीक है, एक्सप्रेस करो खुद को, राइट। तो अब इसमें यह बात बोलती है कि खुद को एक इंडिविजुअल समझो, ठीक है, एक इंडिविजुअल समझो, मतलब कि एक बॉडी समझो और उस तरीके से काम करो, ठीक है। यह है आपका Ecriture Feminine, मतलब कि आपकी बॉडी से रिलेटेड, ठीक है, कि अपनी बॉडी को सबसे पहले एक्सेप्ट करो, अपने जेंडर को, अपने सेक्स को, अपनी बायोलॉजी को, अपना जो फिजिकल जो भी आपकी अपीयरेंस है उसको एक्सेप्ट करो, उसके थ्रू लिखो और मेन से थोड़ा हट के लिखो, उनको, उनको फॉलो नहीं करना है, उनके थोड़ा अगेंस्ट लिखो। तो वुमन एज राइटर, राइटिंग के पर्सपेक्टिव में ही यह सब कुछ है एज अ राइटर, ठीक है, जैसे कि गाइनो क्रिटिसिज्म था एज अ राइटर, तो गाइनो क्रिटिसिज्म भी तो यही चीज है ना। Elaine Showalter देख लेना अगर आपने नहीं देखा है, उसको समझ लेना अच्छे से, वो भी यही कहती है, वो भी एक लिटरेरी प्रोजेक्ट है एक हिसाब से, जिसमें कि विमेन को अपनी एक आइडेंटिटी मिले, अपना एक प्लेटफॉर्म मिले लिखने के लिए कि हाँ हमें एज अ वुमन लिखना है, ठीक है, जिसमें सारा वुमन के हिसाब से हो, उसकी हिस्टोरिकल स्टडी हो, सब कुछ उसके हिसाब से हो। तो जो कुछ भी आज तक विमेन नहीं कर पाई या फिर जिन चीजों से उन्हें वंचित किया गया, वही सारी चीजें आपको Ecriture Feminine में करनी है। मतलब कि ये भी एक उसी हिसाब से एक आपके लिए दरवाजा है, द्वार है, ठीक है। हो गया the laugh of Medusa, ठीक है। आपको मैंने इसके दो वर्क्स और भी बता दिए हैं और मैं इसके आपको दो वर्क्स और भी बताऊंगा। और आपने डरना नहीं है Helen Cixous वगैरह, बड़ी मज़ेदार राइटर्स थे ये सारे लोग, है ना, अच्छे लोग हैं ये। अगर आप इसे बार बार पढ़ो ना तो पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को। अब, अब मैं आपको क्या बताना, हाँ, अब Helen Cixous कुछ बाइनरी अपोजिशंस की बात करती है, ये चीज़ Toril Moi भी डिस्कस करती है। देखो बाइनरी अपोजिशंस, ठीक है। अब जैसे कि मेल या फीमेल ही ले लो, है ना, मेल ये हो गई आपकी फीमेल, ठीक है। एक्टिविटी मेल में क्या क्या आता है, एक्टिविटी, विमेन में क्या आ गया, पैसिविटी, ठीक है। आपका डे आ गया और इधर नाइट आ गया, आपका इंटेलिजिबल आ गया, इधर सेंसिटिव आ गया, इधर लोगोस आ गया, इधर पैथोस आ गया, ठीक है। तो ऐसी ऐसी चीजें ये कहती है कि ये बाइनरीज जो है ये सोसाइटी ने सेट करके रखी है कि मेल के लिए सारी पॉजिटिव, ये देखो सारा पॉजिटिव है, ठीक है, ये सब पॉजिटिव पॉजिटिव वर्ड्स है, पॉजिटिव एक्सप्रेशंस है, फ्रेजेस है, उनको यूज किया जाता है, ठीक है। सारी पॉजिटिव चीजें मेल को असाइन की जाती है और नेगेटिव फीमेल को। जैसे कि एक्टिविटी मतलब कि एक्टिव है, मेल एक्टिव है, पैसिविटी मतलब शरीफ है, कुछ भी नहीं कर रही है, शांत है।
डे भाई बहुत रोशनी है, चकाचौंध है तरफ। नाइट जिसमें नेगेटिविटी होती है वो विमेन को दे दी। इंटेलिजिबल कि मैन जो है इंटेलिजेंट होते हैं, विमेन सेंसिटिव होती है बेचारी, है ना। और लोगोस क्या है? लोगोस है लॉजिक, पैथोस है इमोशन, ठीक है, कि भाई मैन के पास लॉजिक होता है, मैन स्ट्रांग होते हैं, लेकिन जो विमेन है वो पैथोस कमजोर होती है, फ्रेजाइल होती है बेचारी। तो मतलब ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये ये बाइनरी अपोजिशंस बोल रही है कि ऐसा ऐसा होता है, ठीक है। तो ये जो बाइनरीज है ये कहती है कि एक बाइनरी होने का मतलब है कि आप दूसरी चीज को पूरी तरह नेगेट कर रहे हो and both can not exist together, ठीक है। तो ये कहती है कि ये सारी जो बाइनरी अपोजिशंस है हमारी सोसाइटी में ये खत्म होनी चाहिए, ठीक है। Helen Cixous खतरनाक बंदी, ठीक है। अब इसके मैं आपको दो वर्क्स बताऊंगा, वो आपने याद रख लेने। वैसे तो देखो आप गूगल कर लिया करो, इसके कोई 10 15 20 वर्क्स मिल, मिल जाएंगे आपको, है ना। लेकिन सारे याद करना हम कर भी नहीं सकते और हमें करने भी नहीं चाहिए। थोड़े सेलेक्टेड जो तो मैंने आपको बताया वो तो करने ही करने हैं, है ना। स्टिग्माटा, वैसे स्टिग्मा होता है एक कलंक, है ना, तो स्टिग्माटा भी शायद कुछ इसी से रिलेटेड होगा कि विमेन के ऊपर कलंक लग जाता है, शायद ऐसा होगा। ये मेरा गेस्ट वर्क है, लेकिन मेरे को टाइटल अच्छा लगा, मुझे लगा कि शायद कहीं पूछा जा सकता है, ठीक है। दूसरा है द थर्ड बॉडी, है ना, ये भी मेरे को अच्छा सा कंसेप्ट लगा कुछ, द थर्ड बॉडी अच्छा सा कंसेप्ट बोले तो जैसे थर्ड वर्ल्ड है ना, मैंने पोस्ट कॉलोनियल में आपको सब कुछ समझाया है, और अदर, अदरनेस जिसकी कौन बात करती है, women as other, other, other मैंने पढ़ाया था, शायद सिमोन द बोवा कहती है, हाँ वही कहती है अदर, ठीक है। तो थर्ड वर्ल्ड थर्ड बॉडी, तो थर्ड बॉडी भी इसी से रिलेटेड होगा कि शायद विमेन को जो मतलब दरकिनार किया जाता है, मार्जिनलाइज कर दिया जाता है 1999। बाकी आप देख लेना गूगल करके, आपको जो भी लगता है कि बुक मुझे इसका नाम याद हो सकता है या मैं याद कर सकती हूँ या सकता हूँ, तो उसको याद कर लो, ठीक है। क्या पता कहाँ पे आपको पूछा जाए, है ना। तो ये तो मैंने बता दिया। वैसे इसका Ecriture Feminism ही था इतना इंपॉर्टेंट, तो इसीलिए इनका थोड़ा थोड़ा था इन दो राइटर्स का, इसलिए मैंने इनको एक ही वीडियो में कवर कर दिया, ठीक है। तो अब ठीक है, अगली वीडियो जो भी आएगी, एक दो लेक्चर्स और बनाऊंगा मैं, ज़्यादा ज़्यादा दो लेक्चर्स और बनाऊंगा Feminism पे। उसके बाद हम दूसरे टॉपिक्स पे जाएंगे, जैसे कि फिनोमिनोलॉजी है या फिर रीडर रिस्पॉन्स थियरी है। अगर मैंने उस पर नहीं बनाई होगी वीडियो में, खुद ही याद नहीं रहता मैंने कौन से टॉपिक कवर किए कौन से छोड़ दिए। रीडर रिस्पॉन्स थियरी है, स्टाइलिस्टिक्स है और फिनोमिनोलॉजी है, इस पे मैं वीडियोस बनाऊंगा इसके बाद, ठीक है। और मेरी बातों को इतना सीरियसली मत लिया करो, मुझे नहीं पता, मैं मुझे खुद भी नहीं पता मैं कब बनाऊंगा, है ना। लेकिन जब भी बनाऊंगा बना दूंगा, टेंशन नहीं लेनी है। और अगर नहीं भी बनाऊँ ना, तो जो भी बना रहा हूँ उसका मजा लिया करो, जो भी बना रहा हूँ उसका फायदा उठाया करो। जो आ रहा है लो और घूटो, पचाओ, कामयाब हो और मजे करो, ठीक है। लाइफ को एंजॉय करो। लो जी, दोनों राइटर खत्म, अब चलते हैं अगले लेक्चर में मिलते हैं, ठीक है, बाय।